दोस्तो आज हम लोग देखेंगे दुनिया का कुछ ऐसा खाना जो कोई भेजी टेविल या मीट से नहीं बनते हैं जो बनते हैं आपके घर के आसपास रहने वाला किड़े मकिडी से तो चलो शुरूआत करते हैं आज कब दियो ऐ खाना को बनाया जाता है यह सिकाडास कडीडा देकर हाँ भाइ पहले तो कुछ आजो किड़े को पकार कर बोईल किया जाता है उसके बाद कुछ इंग्रेडियन्स देकर एक कड़ा कtv कटीडा को फ्राई होता है तो सज्द मुझ्छ एखाना का स्वातला जबाब होता है दोस्तों यह मेरा बाद नहीं है जो लोक मेल औरन कीड़ा को खाया उन लोगों का कहना है एक खाना बहुत ही टेस्टी होता है तो आईए एक चुठी में जान लेते है कैसे बनाया जाते है एक खाना को पहले तो एक मिकसर में ओनियोन, लेवोन, मीर्च और कुछ वेज़िटेबल दे कर एक सास जैसे कुछ बनाया जाते है उसके मत क्या सब इंग्रेडिन से बना हुआ सौस और कुछ खाने का चीज़ के साथ जिन्दा मेल औरन कीडा दे कर एक साथ खाया जाता है भाई आप तो इस कीडे को आपके घर के आसपास बहुत ही बाद देखा होगा लेकिन कभी अपने सुचा अगर इस कीडे को फ्राई करके खाया जाये तो कैसा लाएगा बिल्कुल सही सुचा दोस्त कुछ देश्ट के लोग इस कीडे को भी खाते है जैसे ए मैडाम जी को देखिए कैसे जैंगल से इस कीडे को पकाड़के तेल में फ्राई करके निम्बू, मिर्च, नमा, गरली ये सभी इंग्रेडियन्स को एक साथ मिला कर एक स्पेसल मसाला त्यार कर रही है और एक स्पेसल मसाला के साथ एक फ्राई कीड़ा को बहुत ही मज़े के साथ खाया जाता है इस कीड़े के बार में और क्या बोलू कोक्रोच तो पुरा धर्टिका सबी इनसान को परिशन करने वञा कीड़े में से एक है लेकिन मझे के बात यह है इस कीड़े को भी इनसान नहीं चोड़ते आ जाते हैं ओभी आग में पका के नहीं भाई नहीं एक कोई कार ड्राइविंग करने वला कीडा नहीं है ए तो एक कीडा का नाम होता है और कुछ देश के लोग इस कीडा को पानी में बॉयल करके एक बड़ा काड़र के अंदर संस्प्लावर ओयल में कीडा, सौस और कुछ इंग्रेडिन्स देकर अच्छे से म आना हुआ ए सभी खाना आसल में टेस्टी होता है मुझे तो नहीं लगता है आपको क्या लगता है जरू कोमेंट करके बताना